बच्चों, आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे प्रश्नावली 4.1 के प्रश्न। देखिए, सबसे पहले चौथा प्रश्न। इस प्रश्न में हमें क्या करना है कि कथन दिए हुए हैं, उनका समीकरण लिखना है। ठीक है, जैसे ये कथन दिए हुए इनका अपने को समीकरण बनाकर लिखना है। पहले कथन को पढ़िए। जैसे पहले कथन है, संख्याओं x और 4 का योग 9 है। बच्चों, ऐसे प्रश्नों में आप कथन को सावधानी से पढ़िए, फिर कथन के अनुसार अपने को समीकरण बनाकर लिखना है। देखिए, संख्याओं x और 4 का योग, योग यानी प्लस करना है अपने को, तो x और 4 इनका योग करना है। कितना है इनका योग? 9 है। तो ये अपना समीकरण हो गया x प्लस चार बराबर नौ। अगला समीकरण बनाने के लिए देखिए कथन है, y में से दो घटाने पर आठ प्राप्त होते हैं। बच्चों, आपको पता है समीकरण में हमेशा बराबर मिलेगा और बराबर के दोनों साइड, जो लेफ्ट हैंड साइड है और राइट हैंड साइड, दोनों तरफ पे हमें कुछ ना कुछ लिखकर समीकरण बनाना है। इनमें से एक चौरासी भी होगी। देखिए, y में से दो घटाने पर, तो y घटाना है इसलिए माइनस का साइन, दो घटाने पर आठ प्राप्त होते हैं। तो ये आपका समीकरण। अगला प्रश्न, जैसा कथन में कहा जाए उसी के अनुरूप आप करते रहिए, स्वतः ही समीकरण बन जाएगा। जैसे इसमें कहा है एक का दस गुना, जैसे ये कोई संख्या ए है, इसका दस गुना यानी इसे दस से गुणा करें, ए का दस गुना सत्तर है, तो आपका ये समीकरण बन गया दस गुणा ए बराबर सत्तर। सरल करने पर दस ए बराबर सत्तर। अगले में संख्या बी को पांच से भाग देने पर, ध्यान दीजिए भाग देने पर, तो इसमें हमें भाग देना है किसका, पांच का। संख्या बी में पांच से भाग देने पर छह प्राप्त होते हैं, तो ये लीजिए आपकी संख्या बी, इसमें भाग देना है किसका, पांच का, तो बी बटा पांच भाग देने पर छह प्राप्त होता है। तो ये समीकरण है आपकी बी बटा पांच बराबर छह। अगला कथन, टी का तीन चौथाई, ध्यान दीजिए तीन चौथाई का मतलब तीन बटा चार, टी का तीन चौथाई यानी इसे तीन बटा चार से गुणा कर दें तो टी का तीन चौथाई कितना है, पंद्रह है, तो बराबर पंद्रह। दोबारा लिखे तो तीन बटा चार टी, तीन और टी का गुणनफल तीन टी बटा चार बराबर पंद्रह, ये आपका समीकरण है। अगले कथन में है एम का सात गुना और सात का योग आपको सतहत्तर देता है। तो यानी पहले तो संख्या एम का सात गुना यानी आप इसे सात से गुणा करें, फिर सात जोड़ें तो योगफल कितना आएगा, सतहत्तर। एक बार इन दोनों को गुणा करने पर सात और एम का गुणनफल सात एम प्लस सात बराबर सतहत्तर, ये आपका समीकरण। अगला प्रश्न, एक संख्या x की चौथाई ऋण चार आपको चार देता है। बच्चों कथन को सावधानी से पढ़िए, समझिए, उसके उपरांत आप समीकरण बनाना है। एक संख्या x, ये लीजिए x की चौथाई यानी इसे एक बटा चार से गुणा करिए, ऋण चार, ऋण यानी माइनस साइन, माइनस चार आपको चार देता है, इसका मतलब इसका मान है वो चार के बराबर होता है। x और एक को गुणा करने पर x बटा चार माइनस चार बराबर चार, ये आपका समीकरण बन गया। ठीक है, अगले प्रश्न में क्या है, कथन है यदि आप y के छह गुने, तो ये लीजिए संख्या y, इसका छह गुना यानी इसे छह से गुणा करना है। ठीक है, y के छह गुने में से छह घटाएं, घटाना है तो ये माइनस का साइन, कितने घटाने हैं, छह घटाएं तो आपको साठ प्राप्त होते हैं, इसका मतलब इसका मान है वो साठ के बराबर होता है। ठीक है, तो आप कथन को पढ़कर कथन के अनुसार लिखते जाएं, स्वतः ही समीकरण बन जाएगा बच्चों। ठीक है, इसे आप सरल करके आगे लिख सकते हैं, छह और y का गुणनफल छह वाई माइनस छह बराबर साठ, ये आपका समीकरण बन गया। अगला प्रश्न, यदि आप z के एक तिहाई में तीन जोड़ें, कोई संख्या z है, इसका एक तिहाई यानी एक बटा तीन में तीन जोड़ें, जोड़ देने का मतलब प्लस करेंगे, कितने जोड़ने तीन, तो आपको तीस प्राप्त होता है। ये लीजिए, ये समीकरण बन गया। सरल कर लें, z और एक का गुणनफल z बटा तीन प्लस तीन बराबर तीस, ये समीकरण हो गया। ठीक है, अगला प्रश्न, निम्नलिखित समीकरणों को सामान्य कथन के रूप में लिखिए। बच्चों इस प्रश्न में क्या है, पूर्व के प्रश्न का ठीक उल्टा है। पूर्व के प्रश्न में क्या था, कथन दिया हुआ था, समीकरण लिखना था, इसमें समीकरण दिया हुआ है और कथन लिखना है। देखिए ये समीकरण दिया हुआ है, इसका कथन लिखना है, तो आप देखिए लेफ्ट हैंड साइड में क्या है, p प्लस फोर बराबर पंद्रह, तो अपन क्या लिखेंगे, p और चार का योगफल कितना है, पंद्रह, तो ये सामान्य कथन हो गया। ठीक है, तो आप देखिए कि कौन सी संख्याएं हैं, उनका प्लस है माइनस है, उसके मुताबिक आप कथन बनाकर लिख सकते हैं। जैसे इस दूसरे में देखिए लेफ्ट हैंड साइड में क्या है, m माइनस सात, यानी m में से सात घटाने पर मान कितना आता है, तीन, तो अपन ने लिख दिया m में से सात घटाने पर तीन प्राप्त होता है। ऐसे ही अगले प्रश्न देखिए, दो एम बराबर सात, इसका मतलब दो एम दो गुणा एम यानी एम का दो गुना सात है, ये कथन लिख दिया अपन ने, यही तो है, दो एम का मतलब दो गुणा एम, एम का दो गुना सात के बराबर होता है, ऐसे भी लिख सकते हैं आप।
देखिए अगला समीकरण है एम बटा पांच बराबर तीन, बटे में जो भी संख्या होगी इसका मतलब उसका भाग दिया जा रहा है। तो अपन क्या लिख सकते हैं कि एम में पांच का भाग देने पर तीन प्राप्त होता है। ठीक है ना बच्चों, तीन एम बटा पांच बराबर छह। अब आप देखिए पहले तो इसका बताइए, तीन एम का मतलब क्या है, तीन गुणा एम। तो अपन क्या लिखेंगे कि एम के तीन गुणे में किसका भाग देने पर, पांच का भाग देने पर क्या प्राप्त होता है, छह। तो देखिए यही कथन के रूप में लिखा है कि एम के तीन गुणे में पांच का भाग देने पर छह प्राप्त होता है। ठीक है, ये कथन। इसके बाद में अगला समीकरण देखिए, तीन पी प्लस चार बराबर पच्चीस है। तो आप देखिए तीन पी का मतलब क्या है, तीन गुणा पी, यानी पी को तीन से गुणा किया है। तो क्या लिखेंगे अपन कि पी के तीन गुणा में चार जोड़ने पर, क्योंकि प्लस चार है ना ये, तो पी के तीन गुणा में चार जोड़ने पर पच्चीस प्राप्त होते हैं। देखिए यही कथन में। अगला समीकरण चार पी माइनस दो बराबर अठारह, तो पी के चार पी, पी के चार गुणे में से दो घटाने पर, देखिए ये लिखा हुआ है पी के चार गुने में से माइनस दो है ना, ये माइनस दो है, तो पी के चार गुने में से दो घटाने पर अठारह प्राप्त होते हैं। इस प्रकार कथन लिखना है आपको। अगले में पी बटा दो, पहले तो इसे किस रूप में लिखेंगे, यानी पी में दो का भाग, पी बटा दो का मतलब यही तो है, पी बटा दो का मतलब है पी में दो का भाग करके फिर आगे क्या लिखा हुआ है प्लस दो, यानी दो जोड़ा जाता है तो मान क्या प्राप्त होता है आठ। यही कथन में लिखा है कि पी में दो का भाग, यानी यहां तक हो गया पी बटा दो, पी में दो का भाग करके दो जोड़ने पर आठ प्राप्त होते हैं। यह सामान्य कथन बन गया इस समीकरण का। ठीक है बच्चों, आगे देखिए, निम्नलिखित स्थितियों में समीकरण बनाइए। हमें यह भी एक कथन के रूप में दिया हुआ है, इसका समीकरण बनाना है, तो आप ऐसे प्रश्नों को सावधानी से पढ़िए और फिर समीकरण बनाइए। देखिए इरफान कहता है कि उसके पास, परमीत के पास जितने कंचे हैं उनके पांच गुणे से सात अधिक है और इरफान के पास सैंतीस कंचे हैं। परमीत के कंचों की संख्या को आपको एम मानना है। ठीक है, यानी चर एम है इसमें, इस समीकरण में। तो देखिए इरफान के पास कितने कंचे हैं, कंचों की संख्या इरफान क्या कह रहा है कि उसके पास परमीत के पास जितने कंचे हैं, तो परमीत के पास तो आपको बताया हुआ है कि एम है, परमीत के पास जितने कंचे हैं उनके पांच गुणे, तो यानी परमीत के पास एम है, एम का पांच गुणा का मतलब हो गया पांच एम, ठीक है, से सात अधिक है, यानी इसमें सात और जोड़ दीजिए। इसका मतलब क्या हुआ कि इरफान के पास कंचे कितने, कि परमीत के पास जितने कंचे हैं उनके पांच गुणे में सात और जोड़ दें, तो समीकरण क्या बन गई, पांच एम प्लस सात। फिर आगे देखिए आप, इरफान के पास सैंतीस कंचे हैं, तो इरफान के पास कुल कितने हैं, सैंतीस। हम भी क्या कह रहे हैं कि पांच एम प्लस सात है उसके पास कंचे हैं, इसका मतलब पांच एम प्लस सात किसके बराबर है, सैंतीस के बराबर है। तो अपनी समीकरण क्या हो गई, बराबर सैंतीस। तो समीकरण हो गई पांच एम प्लस सात, या प्लस का चिन्ह है, बराबर सैंतीस। ये समीकरण है, ठीक है बच्चों। तो प्रश्न की भाषा को सावधानी से पढ़ करके, कथन को पढ़ करके फिर आपको समीकरण बनाना है। देखिए अगला प्रश्न, लक्ष्मी के पिता की आयु उनपचास वर्ष है, ठीक है, उनकी आयु यानी पिताजी की आयु लड़की की आयु के तीन गुने से चार वर्ष अधिक है। लक्ष्मी की आयु को वाई वर्ष मानिए। लक्ष्मी की आयु को कितना मानना है, वाई मानना है। तो अपन क्या लिखेंगे, पिता की आयु, देखिए कथन के अनुसार पिता की आयु कितनी है कि लक्ष्मी की आयु के तीन गुने, तो लक्ष्मी की आयु कितनी है, वाई, वाई का तीन गुना से चार वर्ष अधिक है, इसका मतलब चार और जोड़ने, तो पिताजी की आयु कितनी है, तीन वाई प्लस चार। फिर प्रश्न में दिया हुआ है अपने को कि लक्ष्मी के पिता की उम्र कितनी है, उनपचास वर्ष है। ये देखिए, इसका मतलब तीन वाई प्लस चार का मान किसके बराबर है, उनपचास के। तो ये आपका समीकरण हो गया, तीन वाई प्लस चार बराबर उनपचास। अगला प्रश्न, अध्यापिका बताती है कि उनकी कक्षा में एक विद्यार्थी द्वारा प्राप्त किए गए अधिकतम अंक, मैक्सिमम मार्क्स, प्राप्त किए गए न्यूनतम अंक का दुगुना धन, या धन मनी नहीं होकर यहां प्लस का चिन्ह से मतलब है बच्चों, दुगुना प्लस सात है, प्राप्त किए गए अधिकतम अंक सत्यासी है और न्यूनतम प्राप्त किए गए अंकों को एल मानिए। देखिए ये एल है, स्मॉल लेटर है ना, ए बी सी डी अंग्रेजी वर्णमाला का स्मॉल लेटर है ये एल। देखिए कथन को दोबारा पढ़िए आप, समझिए इसे। उनकी कक्षा में एक विद्यार्थी द्वारा प्राप्त किए गए अधिकतम अंक प्राप्त किए गए न्यूनतम अंक का दुगुना प्लस सात है, तो अधिकतम अंक कितने होंगे देखिए, अधिकतम अंक बराबर न्यूनतम अंक का दुगुना, तो न्यूनतम अंक को देखिए एल से प्रदर्शित करना है, न्यूनतम अंक का दुगुना तो दो गुणा एल और धन सात यानी प्लस सात है, तो अधिकतम अंक कितने हैं? दो गुणा एल प्लस सात है। और प्रश्न में अपने को क्या कहा गया है कि अधिकतम अंक कितने हैं? सत्यासी। तो इसका मतलब इनका मान किसके बराबर है? सत्यासी के। तो समीकरण क्या बन गई? दो एल प्लस सात बराबर सत्यासी। ये समीकरण है आपकी। अगला प्रश्न, एक समद्विबाहु त्रिभुज में शीर्ष कोण प्रत्येक आधार कोण का दुगुना है। मान लीजिए प्रत्येक आधार कोण बी डिग्री है। याद रखिए त्रिभुज के तीनों अंत्य कोणों का योगफल कितना होता है? 180 डिग्री होता है। इसे याद रखना है, इसके आधार पर आगे हमें समीकरण बनाना है। तो बच्चों सबसे पहले समद्विबाहु त्रिभुज को समझिए। देखिए मान लो इसकी ये दो भुजाएं बराबर है, ये त्रिभुज ए बी और सी है, ये समद्विबाहु त्रिभुज है। तो इसमें ये समान भुजाएं तो इनके आमने सामने के कोण बी और सी कोण बराबर होंगे, और ये आधार के कोण भी कहलाते हैं, और शीर्ष कोण ये ए कहलाएगा। ठीक है, तो हमें क्या दिया हुआ है? प्रत्येक आधार कोण बी डिग्री है, यानी ये भी बी है और ये भी बी है। ठीक है, समद्विबाहु त्रिभुज में शीर्ष कोण प्रत्येक आधार कोण का दुगुना है, तो ये शीर्ष कोण कितना हो गया? बी का दुगुना यानी दो बी। तो देखिए बच्चों इस त्रिभुज एबीसी में तीन कोण है, शीर्ष कोण का मान दो बी, आधार कोण है उनका मान बी और बी। त्रिभुज के तीनों अंत्य कोणों का योगफल 180 डिग्री होता है, जैसे अपने को दिया हुआ नहीं है कथन। तो अपन क्या करेंगे कि कोण ए, कोण बी और कोण सी, इनका मान 180 डिग्री। देखिए ए व बी, ए का मान टू बी, बी और सी इनके मान कितने हैं? बी प्लस बी बराबर 180 डिग्री। ए बी सी ये कौन कौन से हुए? टू बी, बी और बी, इन तीनों का योगफल 180 डिग्री। इनको जोड़ने पर दो बी, एक बी, एक बी, दो तीन और चार, चार बी, चार बी बराबर 180 डिग्री, बी बराबर 180 बटा चार। 180 में चार का भाग देने पर देखिए अब चार चौक सोलह बचे दो जीरो पाँच चौक बीस, पैंतालीस डिग्री। तो समीकरण क्या बन गई? बी बराबर पैंतालीस। ठीक है, ये समीकरण है। कौन है? तो ये 45 डिग्री। बच्चों आज के वीडियो में इतना ही। घर पर निरंतर अभ्यास करते रहिए। धन्यवाद।